नमस्कार बंधुओं, मैं Phoolchand Yadav avoice4u में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहूं कि eps की लड़ाई जिस तरह से आप लगातार 10 वर्षों से लड़ रहे थे, अब वह लड़ाई के अंतिम रूप देने के लिए उसका एक उसका एक निष्कर्ष लेने के लिए जो है पाँच अप्रैल पाँच अप्रैल को गांधी पीस स्थल जो आईटीओ के पास में है, दिल्ली में है। फिर से आप सुन लें, पाँच अप्रैल गांधी फाउंडेशन पीस स्थल है आईटीओ के पास में, तो ये दिल्ली में पड़ता है। आपको सादर आमंत्रित किया जाता है कि आप बहुसंख्यक में उपस्थित होकर के आपकी संख्या इतनी ज़्यादा हो, उपस्थिति जितनी ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज होगी उतना ही ज़्यादा हमारा मनोबल बढ़ेगा। EPS 95 की लड़ाई विगत 10 वर्षों से आप लड़ रहे हैं, तो उसमें हमने कहा दिया था, सुना होगा कि आप लोगों ने कि खोदा पहाड़ निकली चुईया, रात भर अंडे पकाए लेकिन सुबह देखा तो कच्चे रह गए। 10 साल का संघर्ष मामूली तो नहीं होता। अब इसका अंतिम लड़ाई का अंतिम दिन क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, इस कोड ऑफ कंडक्ट आदेश में लगने के बावजूद भी आप लोगों को भारत के कोने-कोने से 27 राज्यों से जो आप लोगों को आना है, सबका जो है स्नेह निमंत्रण पत्र भेजा गया है। भाव विभोर करके कि एक बार जो है मिल करके आत्ममंथन करके विचार करके क्या करना है, इसका एक मूल उद्देश्य बनाया जाएगा, जिसमें जो है 27 राज्यों से एनएसी के जो कमांडर अपने अशोक राउत जी हैं, उनसे भी आग्रह किया गया है कि आपकी उपस्थित इसमें अनिवार्य हो जाए तो अच्छा है। लेकिन कुछ स्वास्थ्य के चलते के कारण मौसम गर्म होने की वजह से शायद ना आ सके, वो अलग बात है, लेकिन यह जानकारी आपको मिलेगी उनकी उपस्थित रहेगी कि नहीं रहेगी। बाकी एनएसी के लोग जो है भारत के कोने-कोने, महाराष्ट्र से, मध्य प्रदेश से, गुजरात से, उत्तराखंड से, दिल्ली से भारी से भारी संख्या में लोग जो है 5 अप्रैल को गांधी फाउंडेशन पीस स्थल पर आ रहे हैं। आ, ये आप समझ लीजिए, आप दूर से आएंगे, जगह की जानकारी आपको होना आवश्यक है कि आप दिल्ली बड़ी है, आप कहाँ आएंगे। जब आप नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पे आते हैं तो वहाँ आप आकर के आईटीओ को जो है जगह पूछ लीजिए, आईटीओ के बगल में गांधी पीस फाउंडेशन है, आपको वहीं पर आना है। गांधी अगर यू आप समझ लीजिए कि जहाँ पर महात्मा गांधी का समाधि स्थल है उससे थोड़ा साइड में है। जब आप आएंगे तो शायद काफी बड़े बुजुर्ग बूढ़े लोग जो है आपके रास्ते मिल जाएंगे, आपको बता देंगे आज की ये जनसभा कहाँ पर है। तो दोस्तों, आज विशेष विडंबना की बात है कि उत्तर प्रदेश का एक जिला आता है गाजीपुर, जहां पर 30 जून उन्नीस सौ तिरसठ के राबिया बेगम और सुभानुल्लाह के गुलशन में एक प्यारा सा फूल खिला था। उस फूल का नाम था मुख्तार अंसारी। कौन नहीं जानता था या कौन जानता था कि मुख्तार अंसारी का जीवन इतना लग्जरी हो जाएगा, जो छोटे से मिट्टी से निकला, धीरे धीरे जो है राष्ट्रीय स्तर पर अपनी ख्याति प्राप्त कर लिए और आतंकवाद का एक आतंकवाद का एक पर्याय बन गए। अब आप ये सोचिए कि कल जो है कार्डिया अरेस्ट 28 अप्रैल 2024 को रात में बांदा जेल में उनको हार्ट पेन होने को वजह कार्डिया अरेस्ट होने के बाद फिर अस्पताल उनको ले जाया गया, लेकिन जो है डॉक्टरों का एक बड़ा पैनल उनको जो है मृत घोषित कर दिया। आज उनका पोस्टमार्टम होकर के उनका पार्थिव शरीर शरीर जो है गाजीपुर उनको निजी पैतृक आवास पर लाया जा रहा है। तो आप यूँ मान लीजिए कि सरकार जो है इस मामले पर धारा एक लगा चुकी है और शासन प्रशासन दुरुस्त है, चाहे वो आपका बादा हो, चाहे आपका मऊ हो, चाहे आपका गाजीपुर हो। तो उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में संवेदनशील स्थिति न बनने पाए, इसके लिए सरकार तत्परता से जो है कानून व्यवस्था को जो है मजबूत की है। आज उनके पार्थिव शरीर को पहुँचते ही हो सकता है शाम तक उनको सुपर सुपुर्द खाक कर दिया जाए। उनके लिए उनका परिवार से केवल 600 मीटर दूर पर जो है एक पारिवारिक जो है कब्रिस्तान उनका बनाया गया है, जहाँ पर उनके दादा परदादा और लोग भी हैं। आप यूँ जान लीजिए कि मुख्तार अंसारी डान होने के साथ साथ अपने यहाँ के भारत के रह चुके राष्ट्रपति के जो है रिश्ते में भी पड़े थे। उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में फाउंडेशन के काम में जामिया इस्लामिया में भी उनका बड़ा अच्छा सा योगदान रहा। उनके गुलशन में दो प्यारे प्यारे फूल हैं। गाजीपुर जो मऊ विधानसभा है उसमें अफजल अंसारी जो है उनके बेटे आज राजनीति में जो है काफी सक्रिय है, लेकिन ये कई दिन पहले जो है कई दिन पहले जो है मुख्तार अंसारी ने कहा था कि हमें स्लो पॉइजन दिया जा दिया जा रहा है, हमारी मौत हो सकती है। कई दिनों से शून्यता उनके शरीर में आना शुरू हो गई थी, लेकिन इस पर उनका जनरल ट्रीटमेंट चलता रहा। उ, उ, सरकार जो है समय से इलाज कराती रही, लेकिन एक उम्र होती है, इस उम्र में कार्डिया अरेस्ट आने की संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है। आप दे, आप देख लीजिए, हाई ब्लड प्रेशर और शुगर वाले की लाइफ जो है ज़्यादा होती नहीं। वो हाई ब्लड प्रेशर इस समय जब 2019 में कोर्ट का निर्णय आया कृष्णानंद के माध्यम वाला मामला कि कृष्णानंद के हत्यारे साबित होने के बाद इनको जो है पंजाब के जेल में रखा गया, जेल से फिर ला करके बादा में रखा गया। तो इनके ये जो कैद की यात्रा रही, लोग रास्ते भर कवरेज करते रहे, यहाँ कि वहाँ क्या हो रहा है, लेकिन फिर भी जीवन इनका जो है बहादुरी और साहस से रहा। इन्होंने परिस्थितियों से लड़ना। बाद में जब उत्तर प्रदेश के गाजीपुर की राजनीति बदली तो वहाँ पर जो है ना बाहुबलियों के जो है बाहुबलियों का जो है एक दूसरे से आमना सामना करना, युद्ध करना, किसी कॉन्ट्रैक्ट छीन लेना, किसी ठेकेदारी ले लेना, उगाही करना, फिरौती लेना ना, हर बाहुबलियों को उस दशक में जो है धंधा सा हो गया था। लोग जो है एक दूसरे को प्रभावशाली देखने के लिए उनके गैंग पर अटैक करते थे, उनके गैंग के अटैक करते थे, वो कृष्णानंद के ना, कृष्णानंद राय वाले गैंग पे करते थे, इनके गैंग के लोग इनके ऊपर अटैक करते थे, उनसे फिरौती लेते थे। इस तरह का धंधा था। डान इसीलिए बोला गया कि ये लोग जो है कभी झुकने और टूटने का नाम नहीं लिए। और भी मुख्तार अंसारी के बारे में कहा जाता है कि मुख्तार अंसारी जो है गरीबों के मसीहा भी रहे। आप जब हमारी टीम के लोगों ने वहां पर सर्च किया कि इनका जो है बैकग्राउंड क्या रहा, किस तरह से इनका बैक जीवन रहा, तो खुल करके पता आया कि अगर किसी गरीब की शादी हो रही तो उसमें पच्चीस पचास हजार रुपए भिजवा देना, कहीं कोई किसी गरीब को सता रहा है, परेशान कर रहा है, तो उसकी मदद कर देना ना। ये आप यूं जान लीजिए कि पांच पांच बार का चुनना, जेल में रह करके चुनाव लड़ना, बसपा जैसे दल पार्टी के साथ जो है चुनाव जीत करके जो है बना रहना, ये इनके काफी गौरव और शिखर तक पहुंचने की एक अद्भुत कहानी भी है। आने वाले आने वाले समय में जो इतिहास इनका लिखा जाएगा, लोग जो है गर्वित होकर के पढ़ेंगे कि हाँ, मुख्तार अंसारी स्वाभिमान से जिए और जीने का रास्ता दे गए। आज वो दुनिया में तो नहीं है, लेकिन उन्होंने संघर्ष किया। संघर्ष इतना आसान नहीं होता कि बाहुबलियों के सामने अपना छत्र स्थापित करके गाजीपुर और मऊ में अपना साम्राज्य स्थापित करना। आज उनके बारे में कहा जाता है कि उनके पास बाईस करोड़ की संपत्ति है, जिस संपत्ति के लिए उनकी उनके परिवार के लोग जो है उसके हकदार हैं। लेकिन उनके मौत के बाद प्रदेश में जैसी स्तब्धता आ गई, शांति हो गया, अचानक रात में होने के बाद पूरे उत्तर प्रदेश में जो है ये घटना पूरे भारत में जो है फैली, तो लोग जो है कुछ का कहना हुआ कि जहर दे के मार दिया गया है, राजनीतिक साजिश है या स्वयं का वो है ना, डॉक्टरों का एक बड़ा दल पैनल जो है उनका पोस्टमार्टम करके उनका बिसरा जो है सेफ रखा गया है। अब आज शाम तक जैसे गाजीपुर उनका पैतृक निवास पर उनका शव पहुंचेगा, फिर शाम को जो है उनको सुपुर्दे खाक कर दिया जाएगी। ऐसी जानकारी खुल करके आ रही है। तो दोस्तों इसी के साथ मैं अलविदा लेता हूँ। फूलचंद यादव, नमस्कार।